Hello friends, welcome back to my channel U and I. Hope आप सब अच्छे होंगे और अपना ध्यान रख रहे होंगे। आज की वीडियो जो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ वो है बजाज का हैंड मिक्सर। तो चलिए आज इसका रिव्यू किया जाए आपके साथ मिलकर। तो बिना कुछ डिले किए लेट्स स्टार्ट. ये है मेरा बजाज का हैंड मिक्सर, जिसके साथ मुझे दो तरह के ब्लेड्स मिले हैं। एक है ये बीटर, केक बीटर, और साथ में ये डो हुक्स हैं। ये दोनों स्टेनलेस स्टील के हैं, इसलिए बहुत ही मजबूत और ड्यूरेबल हैं। ये मैंने इनको फिक्स कर लिया अपनी मशीन में और चलिए स्टार्ट करते हैं। तो मैंने सोचा क्यों ना अगर इसका रिव्यू कर रहे हैं तो आपके सामने घी बनाया जाए इससे, क्योंकि घी बनाना काम में कुछ ऐसा मेहनत वाला काम बस है, कोई ऐसा टेक्निक टेक्निक नहीं है इसके पीछे। बस ये बहुत टाइम टेकिंग जॉब है। कोई ऐसा इसमें रेसिपी नहीं है कि घी बनाने की कोई पर्टिकुलर ऐसी रेसिपी है। कुछ लोग डायरेक्ट ऐसे ही घी बना लेते हैं, कुछ लोग बहुत देर उसको मथानी से मथाते हैं, कुछ लोग हाथ से करते हैं, कुछ मिक्सी में करते हैं, बहुत सारे तरीके हैं। तो मैंने आज इससे ट्राई किया है। ये देखिए, मैंने इसको पहली स्पीड पे स्टार्ट किया है इसको मिक्स करना। हैंड मिक्सर से थोड़ा मुझे लगा ये जल्दी होगा, क्योंकि ऐसे तो बहुत टाइम लगता है हाथ से मिक्स करने में और जल्दी से निकलता भी नहीं है। ठंड में तो फिर भी बहुत जल्दी ये निकल जाता है, क्योंकि ठंड में टेम्परेचर इतना अच्छा रहता है कि दिक्कत नहीं होती, और गर्मी में बहुत जल्दी ये हीटेड हो जाता है। ये देखिए, एक बार मिक्स करने के बाद मैंने फिर सबको इकट्ठा करके बीच में किया है और फिर से मैं इसको मिक्स करूँगी। गर्मी में प्रॉब्लम होती है कभी-कभी, ये अलग से पानी नहीं छोड़ता, जो कि बहुत ज़रूरी है। पानी नहीं छोड़ता तो हम लोग का लास्ट में जो उसका वेस्ट कह सकते हैं या रेसिडुअल जो कहते हैं वो बच जाता है बहुत ज़्यादा। लेकिन अगर आपका पानी अच्छे से निकला होगा, आपने घी अच्छे से फेंटा होगा, तो वो बहुत कम निकलता है। आज मैं आपके साथ इसीलिए इसको शेयर कर रही हूँ कि आपको भी पता चले कि अलग-अलग तरीके से लोग बनाते हैं और कौन सा तरीका सही है। मैंने दो तीन बार ये अपना प्रोसेस रिपीट किया और अब देखिए ये पानी आने लग गया था मेरे हाथ में थोड़ा-थोड़ा। उसके बाद मैंने फिर भी अभी किया मिक्स अच्छे से कि थोड़ा सा और ये सॉफ्टन हो जाए और पानी निकले, बट पानी क्योंकि नहीं निकल रहा था तो मैंने सोचा कि चलिए इजेक्ट कर लेती हूँ, इसको निकाल लेती हूँ। और बर्फ़ का पानी इसमें आप डालिए ठंडा, जिससे कि घी बिल्कुल अलग हो जाए। अब ये घी को अच्छे से मैं प्रेस कर करके इसमें से जो पानी जो है वो निकाल लूँगी और सिर्फ ये क्रीम क्रीम मेरे हाथ में आ जाएगी। दिस इज़ बटर क्रीम जो आप केक में इजीली यूज़ कर सकते हो। बहुत सारी चीज़ों में आप इसको बटर बटर की तरह भी यूज़ कर सकते हो, जो कहते हैं अनसॉल्टेड बटर, वाइट बटर बहुत लोग खाना पसंद करते हैं। This is the same thing. अब इस बटर से हम लोग बनाएंगे घी।
तो अगर आपका अलग घी मलाई ने पानी नहीं छोड़ा तो प्लीज़ डोंट वरी, ऐसा कुछ भी नहीं है प्रॉब्लम वाली बात, घी तो आपका फिर भी बनेगा ही। बस ये है कि घी उससे ज़्यादा अच्छा बनता और शायद थोड़ा सा ज़्यादा निकलता। तो घबराने की कोई बात नहीं है, बहुत लोग तो बिना फेंटे ही घी डायरेक्टली बना लेते हैं, जिनके पास टाइम नहीं है, जो वर्किंग लेडीज़ हैं वो तो बस डायरेक्ट ही बना लेते हैं। तो उन्हीं के लिए ये इजी प्रोसेस है कि आप मशीन से करोगे तो जो हाथ से मिक्स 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 करना पड़ता है वो भी आपको कम टाइम लगेगा करने में। बस उसके बाद तो कुछ करना नहीं है, ये तो अपने आप उबलता रहेगा, धीरे धीरे आप उसको हिलाते रहेंगे बीच बीच में, जिससे कि आपकी कढ़ाई जले नहीं और अच्छा खासा घी आपका निकल जाएगा। ये देखिए, ये हमारा कलर चेंज हो रहा है, धीरे धीरे वो घी कल के रूप में आ रहा है। और मैं इसे बहुत ज़्यादा कुक नहीं करती, एक लेवल के बाद मैं इसे बंद कर देती हूँ, क्योंकि इस इस समय इसका टेम्परेचर बहुत हाई होता है। आप थोड़ा सा लालीपन पे आना स्टार्ट होगा और आप उसे बंद कर देंगे तो आप देखिएगा थोड़ी देर बाद वो अपने कलर चेंज हो जाएगा। इतना ज़्यादा इसका टेम्परेचर होता है कि वो गैस अगर बंद कर दिया उसके बाद भी थोड़ी देर तक वो हीटेड रहता है। और ये जो फिर उसके बाद बचता है उसका मैं यूज़ करती हूँ। किसी भी अगर आप ग्रेवी वाली रेसिपी में आप टमाटर के साथ उसको पीस लोगे ना तो बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा, मैं सच में बता रही हूँ। अभी ये थोड़ा सा कच्चापन में था, मैं बार बार निकाल के चेक कर रही थी कि बहुत ज़्यादा काला ना कर दूँ, अदरवाइज़ फिर वो मेरे किसी काम का नहीं रहेगा। ऐसे तो मैं इसको कटोरी में रख लेती हूँ और पनीर वनीर की आप ग्रेवी वाली सब्ज़ी बनाओ, किसी चीज़ में डाल लो तो बहुत अच्छा आएगा, दम आलू में डाल लो, ये सब चीज़ों में बहुत अच्छा घी का फ्लेवर आता है। ये देखिए अब हल्का हल्का इसका कलर चेंज हो रहा है। बस अब मैं इस स्टेज पर इसको गैस को कर दूँगी बंद। अब देखिए थोड़ी देर बाद ये देखिए इसका कलर कैसा बदल गया, ये डार्क कलर का हो गया अच्छा खासा और मेरा घी ऊपर आ गया था। अब मैंने इसको अच्छे से छान लिया, जब ये हल्का सा ठंडा हो गया तो मैंने छान लिया। ये देखिए ये जो मेरा बचा है ये मेरा बिल्कुल भी वेस्ट नहीं जाएगा, मैं इसे आराम से फ्रिज में रख लूँगी और महीनों तक ये ख़राब भी नहीं होता है।